राधे राधे दोस्तों, दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल केस्त्री राधे किष्णा सिंगार को सस्क्राइब नहीं किया है तो अभी सस्क्राइब करें और बैल आइकन को प्रेस जरूर करें घर में सुख सांती और समरिधी के लिए सभी लोग पूजा इस्थान बनाते हैं जिसे पूजा घर कहा जाता है यहां बिभिन देवी देपताओं की मूर्तियों तस्वीरें होती हैं जिन से सुख शांती की प्रात्ना की जाती है लेकिन कई बार जाने अंजाने में हमसे कुछ जैसी गलतियां हो जाती हैं जिन से आपका पूजा इस्थान आपके उन्नती में बाधक बन जाता है और कई तरह की परिशानियों का आपको सामना करना पड़ सकता है आज हम आपको हमारे सास्त्रों में बताई हुई ऐसी ही कुछ बातें बताएंगे जिने आपको रोज की पूजा में ध्यान रखना चाहिए बहुत से लोग अपने बैडरूम में ही अपना पूजा इस्थान बना लेते हैं जो कि वास्तों सास्त के हिसाफ से बिल्कुल सही नहीं है बैडरूम में पूजा इस्थान नहीं होना चाहिए इससे पारिवारिक जीवन के संबंधों में परिशानी आती है अगर इस पेस की कमी के चलते आपको अपने बैडरूम में ही पूजा इस्थान बनाना पड़ रहा है तो आप उस पर एक लाल रंग का पड़दा लगा ले अगर आप बैडरूम के इलावा कही और पूजा इस्थान बनाएंगे तो जादा अच्छा रहेगा दोस्तों ऐसा कौन है जो भगवान की माता रानी की करपा नहीं पाना चाहता है आप जिन भी देवी देपताओं को पसंद करते हैं तो उनके लिए एक लाइक तो जरूर बनता है इसलिए एक लाइक जरूर करें अगर पूजा के समय आपको अबासी ये छीक आ जाए तो आपको पानी से मुह धो लेना चाहिए और उसके बाद ही पूजा करनी चाहिए क्योंकि पूजा में सुधत्ता का विशेच ख्याल रखा चाहता है घर में गणिशी की मूर्ती होनी चाहिए लेकिन घर के मंदिर में कभी भी गणिशी की तीन मूर्ती ना रखें घर में गणिशी की तीन मूर्ती होना फायदे की जगह नुकसन पहुंचाता है आम तोर पर सब अपने मंदिर में शंक रखते हैं लेकिन अगर आपने अपने मंदिर में दो शंक रखे हैं तो आपको एक खटा देना चाहिए क्योंकि मंदिर में दो शंक रखना अशुव होता है घर में कभी भी बड़ा शिवलिंग इस्थापित नहीं करना चाहिए माना जाता है कि शिवलिंग बहुत संबेदंशील होता है घर में अगर आप सिबलिंग की स्थापना कर रहे हैं तो अंगूठे से बड़ा सिबलिंग स्थापित नहीं करना चाहिए मंदिर में कभी भी खंडित मूर्ती नहीं रखनी चाहिए अगर मूर्ती कहीं से तूट गई है, खंडित हो गई है तो उसे गंगा जी में बहती नदी में प्रवाहिद कर देना चाहिए कोशिश करें कि आप ऐसी मूर्थियों को गंगा जी में ही प्रवाहिद करें क्योंकि गंगा जल बहुत शुद्ध होता है अगर आप अपने पूरवजों की तस्वीरें लगाना चाहते हैं तो दक्षिन जिसा में लगाएं क्योंकि दक्षिन जिसा पूर्वजों के दिशा होती है अगर आपका मंदिर दक्षिन जिसा में है तो वहाँ पर भी आप अपने पूर्वजों के तस्वीरें ना लगाएं और कोशिश करें कि अपना मंदिर उत्तर या पूर्दिशा में ही स्थापित करें भगवान को अर्पित की जाने वाली फूल पत्तियां बिना धुली नहीं होनी चाहिए उन्हें आप एक बाव सक्ष पाने से जरूर धूलें मंदिर के आसपास या मंदिर के उपर कुड़ा कवाड़ा एक खटा ना करें पूजा या कोई भी धार में कारे करते समय खंडे तीपक या पूजा की कोई भी खंडे सामिकरी तूटी हुई सामिकरी इस्तमाल नहीं करनी चाहिए आप पूजा में चावल इस्तमाल करें तो याद रखें अक्षा त्यानी चावल सावुत ही इस्तमाल करें खंडिच चावल भगवान की पूजा में सुईकार नहीं किये चाते मंदिर में जलाए गए घी के तीपक के लिए सफेज रंग की बत्ती का इस्तमाल करना चाहिए और तेल के तीपक के लिए लाल धागे की बत्ती का ही इस्तमाल करना चाहिए लेकिन आप जब मालक्षमी की पूजा करें तो तीपक पे लाल रंग की बाती ही लगाएं चाहें वो घी का जलाएं या तेल का जलाएं मालक्षमी उससे प्रसंद होती हैं ये सच है कि भवान अपने लिए पूजा से नहीं शद्धा से प्रसंद होते हैं लेकिन खुश्पिधी विधान ऐसे हैं जिनका पालन करना बहुत जरूरी है मंदिर में जलाया हुआ पूजा के लिए दीपक भुझना नहीं चाहिए लेकिन अगर है दीपक भुझ जाता है तो इससे पूजा का फल प्राक्त नहीं होता इस बात का भी विशेष जान रखें कि आप मंदिर में जो भी दीपक जलाएं उसके नीचे चावल रख दे या लाल कपड़ा बिछा दे या एक छोटी सी कटोरी या किसी बरतन में दीपक को रखें नहीं तो वह दीपक फूर नहीं माना जाता मंदिर के इस्थान पर जूते चपल खास कर चम्डे से बनी हुई कोई भी चीज नहीं रखनी चाहिए नहीं इन्हें पहन कर पूजा करनी चाहिए पूजा में चावल यानी अच्छा जरूर होने चाहिए याद रखें कि पूजा में इस्तमाल किये हुए चावल तूटे फूटे खंडित नहीं होने चाहिए अगर आप उन्हें हल्दी से पीला कर लेंगे तो यह और भी जादा शुब होगा चावल पूर्टा का प्रतीक है अगर आपकी कोई सामिक्री कम रह जाए तो बीट पूजा में से ना उठें सामिक्री का ध्यान करके भगवान को चावल चड़ाएं और उनसे छमा मांग लें इससे आपकी पूजा पूर्ट हो चाएगी पूजा घर में पुराने हुए फूल माला और अगर बत्तिया नहीं रखनी चाहिए इससे नकारात्रकूर्जा का संचार होता है जो आपकी खुश्य और आई को कम करने का काम करते हैं संचाले या पात्रूम से लगा हुआ पूजा घर नहीं होना चाहिए और रसोई घर से लगा हुआ भी पूजा घर नहीं होना चाहिए इसकी बज़ा यह है कि रसोई घर में जूटन जूटे बरतन और डश्ट विन रसोई घर की पवित्ता को नश्ट करते हैं इसलिए डश्ट विन को रसोई घर से बाहर ही रखें और कोशिश करें कि अपने जूटे बर्तन आप माज कर साफ करकर हाथ के हाथ रख दें और रात को तो उन्हें साफ करकर ही सोएं हमारे शास्त्रों में बताया गया है कि जो लोग अपने रसोई घर के बर्तन रात को साफ करकर सोते हैं उन पर मा लक्ष्मी की असीन क्रपा होती है घर में सिडियों के नीचे भी मंदिर नहीं होना चाहिए इस बात का विशेज ज्यान रखें कि एकासी के दिन भगवान विश्णू को चावल और भगवान शिगनेश को तुलसी जी देवी मा को दूरबा और सूरे देव को बेल पत्र कभी भी नहीं चड़ाने चाहिए सिरी गनेश को दूरबा भगवान शिप को बेल पत्र भगवान विश्णू को तुलसी जी मा दुरगा को लॉंग और लाल फूल और भगवान सूरे देव को लाल कानेर की फूल अतिप्रिय होते हैं अगर आप यह सब ना चड़ा सकें तो सब को अक्षत यानी चावल अतिप्रिय होते हैं तो आप सब को चावल जरू चड़ा दें लेकिन एकासी के दिन भगवान विश्णू को चावल ना चड़ाएं पूजा में दीपक हमेशा सही जगह रखना चाहिए घी का दीपक हमेशा अपने दाएं हाथ की और रखें और तेल का दीपक हमेशा अपने बाएं हाथ की और रखना चाहिए जल पात्र घंटा या आपके मंदिर में जो घंटी रखी है और धूपदानी यह हमेशा अपने पाएं हाथ की उर रखनी चाहिए भगवान जी को इसनान कराने के बाद जब आप भगवान जी को चंदन टीगा करें तो याद रखें कि अनामे का उंगली से ही आप भगवान जी को तिलक लगाएं क्योंकि अंगूठे से तो सिर्फ भाईयों को भाई दोच पर या रक्षा बंदन पर तिलक किया चाहता है अनामе का उंगली उसे कहा जाता है जो आपके हाथ में छोटी उंगली होती है उसके पास वाली उंगली को अनामे का उंगली कहा चाता है उससे ही तिलक करें लोग कहते हैं कि दुर्गा माता गणिशजी और हनमान जी इनमें से किसी भी मूर्ती से सिंदूर लेकर माथे पर ना लगाएं पर ये गलत है आप सिंदूर लेकर लगा सकते हैं इससे भगवान का आशिरवाक प्राप्त होता है पर महिलाएं इस वाद का विशेश जान रखें कि वह हनुमान जी की मूर्थी से सिंदूर लेकर ना लगाएं किसी पुरुष से या किसी बच्चे से ले लें उसके बाद ही उसे माथे पर लगाएं लोग कहते हैं कि आप ने जो पूजा के लिए एक दीपक जलाया है उससे पूजा के लिए ही दूसरा दीपक कपूर धूपत्ती अगर बत्ती ना जलाएं पर यह कलत हैं अगर आप पूजा के लिए जला रहे हैं तो जला सकते हैं क्योंकि जोद से जोद जलाना वहर शोब माना जाता है, आप और किसी काम के लिए दीपक की जोद से जोद ना ले. रोज की पूजा में इस बात का भी विशेष जान रखें कि आप मंदिर की साफ सफाई करकर ही पूजा करें, ऐसे ही पूजा ना करें. उमीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी प्लीज लाइक शेयर और सस्क्राइब थैंक्स वर वाचिंग रादे रादे